okay इसका part three गेखते हैं से क्कृता ओंवाय नाओने लाहिक टम सबसे पहले हम यहां देखते हैं इस एक्स्प्ड؟ इसमें एक bracket भी है, तो जहां पर bracket आता है, आपर हम board mass use करते हैं, तो सबसे पहले हम यहां पर bracket को solve करेंगे, तो bracket से पहले जितनी terms है वो और bracket के बाद जितनी terms है वो, सबको हम as it is rendering है, सिर्फ change करेंगे, तो क्या bracket को, bracket को भी कैसे change करना है, तो देखते हैं, तो देखते हैं, त 3ab minus b plus a अब ही क्योंकि हमें bracket solve करना है तो bracket से पहले कि जो भी ये तीन terms हैं उपको as it is रिखने के 7a minus 5b minus a अब चलते हैं bracket की तरफ तो यहां देखें यह है इतना आपका bracket इस bracket से कहले है minus का संग तो अब यहां एक और बात आपको याद रखनी है अब इस वेरी इंपोर्टेंट रिमेंबर एट कर फुली कि यहां पर आपको जो बात दनावे रखनी है वह यह है कि अगर ब्रैक्ट से पहले याप साब रैक्ट है अगर इस ब्रैक्ट से पहले नेगेटिव साइन आ जाता है अगर इस ब्रैक्ट से पहले नेगेटिव साइन आ जाता है तो इस की साइन की जिसे इस ब्रैक्ट के अंदर जो भी टॉंस है सबके साइन ऑपोसिट हो जाएंगी क्यों को जाएंगे क्योंकि आपको मारो में है अब यह माइनस ए साइन है और टो दीजेंगे मिन्स ऑपोजट कर दीजें अब अने साइन्ज कर देए लोगे यहँआं पर क्या है में अब नियां के बास एक प्लस को माइनस में बदल दीजे são ίह माइनस 3जा उसको , ऐनस का साइँ और पीछे की चिस्ञालिकिस है am अब लिखने के पर आपको क्या करना है इस पैसे light terms देखने होगे अब मैं आपको starting में मैं आपको light terms के brackets बनाना सिकाऊंगे आगे के questions में हम brackets नहीं बनाएंगे without brackets directly इसी line पर हम solve करना सकते हैंगे यही एक step होगा जो आपका question होगा और next step आपका answer होना चाहिए के questions में यहां पर आपका addition or subtraction दिया जाता है वहां पर आपका पहला step होता है question और दूसरा step होता है answer पीच के यह जो steps है अगर इस तरीके से कोई negative sign आजाता है कब तो आप step उसको करके दिखाए otherwise आपका जो next step हो answer ही होना चाहिए यहां पर मैं आपको starting है आपकी अभी आप लोग क्लास्माइन सीख रहे हैं algebraic expressions का इसलिए मैं आपको brackets बना के बताऊंगी तो bracket से आपको आसान हो जाएवर कि आपको क्या-क्या terms देखनी है तो हम सबसे पहले काम करते हैं a की terms बनाते ही यहां a है तो हम a की जितने भी यहां पर terms है वो pick up कर लेंगे यह a है तो इसको इसके sign के साथ उठाएंगे माइनस 2a और उसके बाद प्लस a किसी इन terms है a की प्लस करके दूसरा bracket बनाते है b का तो माइनस sign के साथ लेंगे इसको माइनस 5b प्लस 3b and माइनस b यह मैंने b की brackets बना ली अब a b की brackets बनाते ही minus a b again minus a b and plus 3ab टोटल इसके त्री तरम्स नहीं पर ही 1,2,3,4,5,6,7,8,9 हमारे पास यहां पर भी अपने 9 terms कुरी ले लिए 3,3 and 3 चलिए solve करते हैं इसको इसमें common क्या है a अब इसके numbers की तरफ देखे है 7,7 minus 2 अब यहां पर जिब आप solve करेंगे तो यहां पर यह a हटा देंगे तो 1 बचेंगे 7 minus 2,5,5 plus 1,6, यह हो गया आप बास 6,8 solve करने का तरीका जितनी ज़दी आप सीख जाएंगे उतना अच्छों उसके बाद B, यहां से B हटा जिते हैं, यहां से B हटने के बाद क्या रचेगा? 1, चलो यह solve करने, minus, plus, minus, 5 minus 3, 2, और क्योंकि 5 बढ़ा है उसके साथ minus 1, तो minus 2, and this is minus 1, जब दो negative signs आ जाते हैं तो यह आप से plus हो जाते हैं, minus, minus, plus, और बड़े रंबर के अगे का sign, minus, तो यह होंगे आपना minus 3B, अब चलते हैं AB की तरह, तो यहां पर AB पूरी term है, तो यहां पर 1 ले ले, यहां पर भी इसके साथ कोई number नहीं है, तो इसके साथ भी 1 ले ले ले, और इसके साथ AB हटा, minus, minus, plus, one, plus, one, plus, one, two, and minus, minus, two, plus, three, minus, plus, minus, three, minus, two, one, और क्योंकि इसके साथ, बड़े number के साथ, plus का sign है, तो plus, one, plus का sign आजाएगा, one क्योंकि हम लिखते नहीं है, और इसके साथ AB है, यहां आना चाहिए है, one AB, लेकिन क्योंकि हम one लिखते नहीं है, इसलिए यहां पर सिर्फ क्या लिखेंगे, AB, AB, यहां पर इसको change कर देते हैं दोबारा से, अगर किसी को नहीं समझ में आया, नहीं यह वाला अभी, तो मुझसे दोबारा पूशनी चीएगा, यह बहुत important है, इस stage पर अगर आप लोग plus minus नहीं सिखेंगे, तो फिर बहुत परिशानी हुजाएगी,